Project Elixir का एक लेटेस्ट अपडेट आ चुका है हमारे Redmi के Note 11 Pro Plus और Poco X4 Pro 5G device के लिए, क्योंकि ये दोनों डिवाइस सेम है। और इसमें क्या कुछ हमें इस बार नया डिफरेंट देखने को मिलता है वो सारी चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ, क्योंकि इसे यूज करते हो चुके करीब करीब वन डे से ऊपर और आपको ये रोम काफ़ी हद तक पसंद भी आने वाला है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। अच्छा लगता है लाइक करिएगा, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर ले मेरे दोनों चैनल को, क्योंकि दोनों पर रेगुलर अपडेट जाते रहते हैं कस्टम रोम से रिलेटेड। हर बार की तरह अबाउट पेज आपको सेम देखने को मिलता है, जहाँ पे आप देख सकते हो मैं यूज़ कर रहा हूँ Poco X4 Pro 5G। Android version आपको 13 देखने को मिलेगा और एक ऑफिशियल सपोर्ट है जहाँ पे हमारे मेंटेनर का नाम देखने को मिलेगा, जिसमें फैब फाइव का सिक्योरिटी पैच डाला गया है। और ये जो आपका वर्जन है वो है 3.6, जहाँ पे ऑफिशियल कर्नल ही यूज किया गया है। और यहाँ पे आपको देखने को मिलता है लिनक्स जो कि इन्फोर्सिंग है। साथ साथ डी डिवाइस का कोड नेम आपको देखने को मिलेगा और बिल्ड डेट यहाँ पे 19 है, यानी बिल्कुल ही लेटेस्ट है, वन डे पुराना बस। यहाँ पे रेडियो इन्फो वगैरह आपको मिलता है। बैक आने के बाद आपको बिल्ड डेट, डिवाइस स्टेटस और बाकी अदर ऑप्शन मिलेंगे। और हर बार की तरह यहाँ पे आपको मिल जाता है जो कि इसका अपडेटर, जहाँ से आप ओटी अपडेट वगैरह चेक कर पाओगे, बट मैनुअल ही इंस्टॉल करना पड़ेगा ए डी बी साइड लोड का, जो कि मैंने आपको ऑलरेडी बता रखा है। मल्टीपल यूजर्स में डिलीट गिस्ट और add user from lock screen का ऑप्शन मिल जाता है। और यहाँ पे जेस्चर से रिलेटेड वही सारे कॉमन ऑप्शन जो कि लास्ट टाइम मैंने आपको बताया था। और मैं भी इस रोम का अपडेट का वीडियो मैंने अपने सेकंड चैनल पर दिया था, जहाँ पे ये आप देख रहे हो, चेक कर लेना आपने नहीं देखा तो। उसके बाद ये आपको प्रोफाइल मिलता है जो कि Performance को बूस्ट करने में हेल्प करता है, बट कितना वो मैं आपको बता दूंगा। बाकी यहाँ पे आपको वही नॉर्मल से ऑप्शंस वगैरह देखने को मिलेंगे। और यहाँ पे आपको मिलता है सिक्योरिटी, जहाँ पे फेस अनलॉक, फिंगरप्रिंट वर्किंग है। और यहाँ पे डिवाइस स्क्रैम्बल लेआउट का ऑप्शन मिल जाता है। और साथ साथ यहाँ पे इनक्रिप्टेड भी आपको मिलता है, जैसा कि आप लोग डिमांड करते हैं। और फेस अनलॉक हमारा वर्किंग रहता है। अनदर साउंड के प्रोफाइल पे आपको मी का साउंड इफेक्ट मिल जाता है, जो कि काफ़ी मज़ेदार होने वाला है। और प्लस में यहाँ पे आपको डॉल्बी भी मिलता है, यानी दोनों का कॉम्बिनेशन काफ़ी अच्छा खासा रहेगा, जिसकी वजह से आपको काफ़ी बेनिफिट मिलेगा इन चीज़ों में। साथ ही साथ बैक आने के बाद आपको मिलता है बैटरी, और जितना मैंने यूज़ किया ओवरऑल मुझे काफ़ी अच्छा खासा लगा है। और यहाँ पे टेम्परेचर, कैपेसिटी, करंट और साइकिल वगैरह सब कुछ आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आते हैं वॉलपेपर स्टाइल पे, तो ज़्यादा कुछ यहाँ पे देखने को नहीं मिलता, बट ग्रिड, सिस्टम आइकन और डिफ़ॉल्ट फॉन्ट जिसे आप चेंज कर सकते हो। और कई सारे फॉन्ट्स यहाँ पे दिए गए हैं जैसे कि आप देख पा रहे हो। तो जो भी फॉन्ट्स अच्छा लगता है वो आप यहाँ पे पिक कर लेना। अनदर आता है डिस्प्ले, जहाँ पे वन सूट ऑटो ब्राइटनेस आपको देखने को मिल जाएगा, एक्स्ट्रा डीम का ऑप्शन है, लॉक का है और डार्क मोड का ऑप्शन भी आपको मिलता है। फुल स्क्रीन ऐप अडेप्टिव का ऑप्शन, 120 का ऑप्शन, टैप टू बैकअप का मिल जाएगा। अब बात करते हैं इसके एक्स्ट्रा कस्टमाइजेशन की, जहाँ पे मिसलेनियस में आपको मिलता है 90 एफपीएस अनलॉक करने का ऑप्शन आपका हायर गेमिंग के लिए, और ये वर्किंग है, जहाँ पे आपका गेम प्ले काफ़ी हद तक अच्छा रहेगा, नॉर्मल से तो बेटर रहेगा ही। साथ साथ कॉलिंग से रिलेटेड यहाँ पे कनेक्टिंग डिस्कनेक्टिंग का फीचर्स मिलेगा।
और यहाँ पे अगर डायलर की बात करें कि भाई डायलर क्या है, कैसा है, तो यहाँ पे आपको जो डायलर देखने को मिलता है ना, वो आपको थोड़ा डिफरेंट देखने को मिलता है। यानी भाई आप कॉल रिकॉर्ड कर पाओगे और सामने वाले को पता भी नहीं चलेगा। तो ये एक आपको प्लस पॉइंट देखने को मिल जाता है डायलर से रिलेटेड, जो कि सबसे बड़ा मुझे एडवांटेज लगा है। अनदर एडवांस बूट मेनू, यानी आपको है जो मेनू के ऑप्शंस मिल जाते हैं। जेस्चर्स के अंदर वही सारे ऑप्शंस आपको देखने को मिल जाते हैं जो कि ऑन ऑफ वगैरह हैं और बाकी अदर। क्विक सेटिंग में आपको देखने को मिलता है लेआउट चेंज करने का ऑप्शन, जहाँ पे ब्राइटनेस के लेआउट को बदल सकते हो, यहाँ पे क्विक स्टाइल बदल सकते हो, बाकी ट्रांसपेरेंट वगैरह कर सकते हो। तो ये सारे लुक जो कि मैंने आपको पहले ही बता रखा है, तो देखने को मिल जाएगा। अनदर स्टेटस बार के अंदर वोल्टी, वो वाईफाई वगैरह, सिग्नल वगैरह चेंज कर सकते हो, क्लॉक के ऑप्शंस वगैरह आपको देखने को मिलते हैं। यहाँ पे कई सारे नए और यहाँ पे बैटरी लुक है जो ऐड कर दिए गए हैं, जो कि आपको यहाँ पे चेंज देखने को मिलेगा। तो पहले थोड़े कम थे, इसमें करीब करीब और ट्वेंटी की नाइन प्लस ऐड किए गए हैं, जो कि शायद आपको अच्छे लग सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे दिखाई देगा। बाकी आइकन मैनेजर देखने को मिल जाता है और बाकी अदर कॉमन ऑप्शंस वगैरह भी। यहाँ पे आपको लॉक स्क्रीन में डबल टैप टू स्लीप वगैरह, ऑफ का एनिमेशंस वगैरह, हाइड करने का और चार्जिंग इन्फो आपको मिलेगा। थीमिंग के अंदर यहाँ पे कुछ कस्टम आपको ब्लैक और विविध का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पे फॉन्ट्स तो मैंने आपको शो कर ही दिया कि कई सारे ऐड कर दिए गए हैं। अनदर यहाँ पे आइकन पैक, यहाँ पे सिग्नल आइकन और यहाँ पे वाईफाई आइकन आपको देखने को मिलते हैं। तो टोटल यही कस्टमाइजेशन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी हद तक अच्छा है और सही से काम कर जाता है। बाकी यहाँ पे आप देखो एडिट करने का आइकन बदला हुआ है, एक्टिव ऐप और बाकी इस तरीके से ये सारे ऑप्शन देखने को मिलते हैं। और यहाँ पे एडवांस में आपको कई सारे एक्स्ट्रा ऑप्शन भी मिलते हैं, जो कि रिकवरी वगैरह में स्विच करने में आपकी हेल्प करने वाली है। ऐप्स ओपनिंग एंड क्लोजिंग की बात करें तो इसका रिस्पॉन्स भी ओवरऑल काफ़ी अच्छा रहता है। लेकिन हाँ, जैसा कि इसका प्रोसेसर है उसके हिसाब से जो पिक्सल टाइप के रोम होते हैं जिसमें जी एफ इंक्लूडेड आते हैं, उनमें ऐप्स ओपनिंग के टाइम में आपको कभी कभी हल्का फुल्का स्टटर जैसा फील होगा, लेकिन उतना ज़्यादा नहीं होता है, स्मूथली यहाँ पे ओपन हो जाता है, जैसे कि आप यहाँ पे जो देख पा रहे हो। तो ये चीज़ मुझे यहाँ पे काफ़ी सही लगा। बाकी इसका जो डिफ़ॉल्ट लॉन्चर है इसमें कुछ एक्स्ट्रा सेटिंग्स वगैरह आपको देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि टास्क बार वगैरह और बाकी अदर ऑप्शंस वगैरह, जो कि आप यहाँ पे यूज कर सकते हो। और रिसेंट में आपको free memory, lens, screenshot, clean all और लॉक का भी ऑप्शन मिलता है, जो कि बहुत सारे लोग लॉक को रिकमेंडेड करते हैं और ये चीज़ यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। अब बात करते हैं यहाँ पे Performance और बाकी अदर चीज़ों की। तो बाय डिफ़ॉल्ट एक यहाँ पे आपको कैमरा गो मिलता है, बाकी आप जीकेम वगैरह है जो डाल के यूज कर सकते हो और बाकी अदर चीज़ें भी। और प्लस में यहाँ पे एक नया म्यूजिक प्लेयर भी ऐड किया गया है, जो कि आपको थोड़ा डिफरेंट लुक में देखने को मिलता है, जो कि पिछले टाइम यहाँ पे नहीं था। तो इस तरीके से ये सारी चीज़ें दिखाई देंगे और ये ऑनलाइन है, ऑफलाइन नहीं है। अभी फ़िलहाल मेरा नेट ऑफ है, काम नहीं कर रहा है, जिसकी वजह से ये लोड नहीं ले पा रहा। अदरवाइज यहाँ पे कई सारे सॉन्ग्स आपको मिल जाते हैं। और ये चीज़ मुझे थोड़ा जो डिफरेंट सा लुक है ना इस थीम का और म्यूजिक प्लेयर का, ये मुझे काफ़ी अच्छा लगा है और आपको भी पसंद आएगा। अब डायरेक्ट आते हैं रिजल्ट के ऊपर। तो बाय डिफॉल्ट आपको इतने ही एप्लीकेशन मिलते हैं, बाकी आप जरूरत की चीज़ें अलग से डाल लेना। अनदर यहाँ पे अनटूटू स्कोर काफ़ी अच्छा खासा देखने को हमें मिल जाता है। साथ साथ गीकबेंच फर्स्ट टाइम में इतना था, और जब मैं दोबारा इसे चेकआउट करता हूँ तो किधर गया भाई हमारा दोबारा का, तो ये तो यहाँ पे इंप्रूव हो जाता है। तो गीकबेंच का भी रिजल्ट आपको काफ़ी अच्छा खासा यहाँ पे मिल जाएगा। अनदर नॉर्मल सीपीयू थ्रोटल में आपको थ्रोटलिंग देखने को मिल जाता है, जो कि मैक्स गया है दो लाख अठारह हज़ार और मिनिमम एक लाख चौवन हज़ार। और उसके बाद मैंने जैसे इसका प्रोफाइल यूज किया दो लाख चौंतीस हज़ार मैक्स और मिनिमम यहाँ पे दो लाख इक्कीस हज़ार, जो कि काफ़ी अच्छा है और काफ़ी स्टेबल भी है। और इसलिए मैंने कहा कि यहाँ पे आपका गेमिंग काफ़ी अच्छा खासा होने वाला है। साथ साथ स्टैंड बाई बैटरी ड्रॉप, जो कि आप देखो ये है 28, और जब मैं इसे मॉर्निंग में चेक करता हूँ तो ये आता है 26, यानी ओनली ऑन फुल नाइट में 2% का बैटरी ड्रॉप हुआ है, जो कि ओवरऑल काफ़ी परफेक्ट है। एल वन का सपोर्ट आपको मिलता ही मिलता है, साथ साथ यहाँ पे फोटो स्टोरेज भी आपको अनलॉक मिल जाएगा और 90 Fps gaming भी कर सकते हो। प्लस में यहाँ पे आपको 8 मिनट में देखने को मिलता है 26 चार्जिंग, जो कि स्पीड काफ़ी अच्छा खासा है और ये मुझे पसंद भी आया है। वहीं पे डिवाइस सर्टिफिकेशन की बात करें तो आपको यहाँ पे डिवाइस सर्टिफाइड रहता है, यानी आप बैंकिंग के ऐप को यूज कर पाओगे और आपको इसमें कोई भी दिक्कत देखने को नहीं मिलेगा। तो ओवरऑल जो रोम है यहाँ पे सब कुछ परफेक्ट तरीके से काम कर रहा है और मुझे कोई भी ज़्यादा इशू देखने को नहीं मिला और मैं इसे रिकमेंडेड कर सकता हूँ। अगर आपको पिक्सल टाइप के रोम चाहिए, थोड़ा लो कस्टमाइजेशन चाहिए, थोड़ा बेटर बैटरी बैकअप और Performance अच्छा चाहिए, तो ये आपके लिए एक प्लस पॉइंट वाला रोम हो सकता है और मेरे तरफ से ये रिकमेंडेड रहने वाला है। लेकिन रही बात इसे इंस्टॉल कैसे करना है, तो ए डी बी साइड लोड का मेथड यूज करना होगा और टी डॉलर पी कैसे डालना है या फिर साइड लोड का रिकवरी कैसे डालना है, उससे रिलेटेड मैंने वीडियो दे रखा है, आपको मिल जाएगा लिंक डिस्क्रिप्शन में, जिन्हें चेकआउट करके आप इसे अपने फ़ोन के अंदर ईजिली डाल के बूट कर सकते हो और यूज कर सकते हो। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा हो लाइक कर देना और ऐसे और वीडियो चाहिए तो मेरे दोनों चैनल को कर लो सब्सक्राइब, क्योंकि दोनों पे रोम्स के रिव्यू आजकल मैं डेली दे रहा हूँ, तो मिस ना हो, इसलिए स्टे ट्यून।